इसराइल और हमास के जंग के बीच बड़ी ही धमाकेदार खबर निकल कर आ रही है पहला तो ये पूरा का पूरा वीडियो रिलीज कर दिया गया है हुती विद्रोईयों के द्वारा कथित तौर पर जिसमें दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से गेलेक्सी लीडर को अपहरित किया गया तो वहीं दूसरी तरफ सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या अमेरिका लाल सागर को बचा पाएगा बाकी इजराइली जहाजों को बचा पाएगा और जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए साउथ अपरिका बुरी तरीके से नाराज है इजराइल से और साउथ अपरिका ने क्या किया है साउथ अपरिका ने एक इमरजेंसी ब्रिक्स की मीटिंग बुला ली है इस मीटिंग में चाइना, रूस और भारत के पीम ने क्या रियेक्सन दिया है बहुत बड़ी चीज हो रही है और आपको जानकर आश्चरी होगा कि बंगला देश ने इन सारे मामलों में क्या किया है जियोपॉल्टिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा आईए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से गैलेक्सी लीडर की बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है क्योंकि वैसे तो इसराईल का इस जहाज पर एक छोटा सा मात्र ही हिस्सेदारी है लेकिन इस छोटी सी हिस्सेदारी के बाद इसे हाईजे कर लिया गया जापान इस चीज़ को लेकर अभी भी बातचीत कर रहा है यमन के हुती विद्रोहियों से लेकिन एक वीडियो रिलीज किया गया है इस वीडियो को देखिया आप किस तरीके से कैप्चर किया गया है इस गेलेक्सी लीडर कारगो सिप को ये एकदम से डराने वाला है अब सबसे बड़ा सवाल हमने आपको कल भी बताया था कि स्ट्रेट ओफ हरमुज से भारत के बहुत जादा जहाज आते हैं इस तरीके से हेलिकॉप्टर से उत्रे ये यमन के हुती विद्रोही और फिर ये हेलिकॉप्टर उड़कर वापस चला गया और इन्होंने इस पूरे गैलेक्सी लीडर को दीरे दीरे अपने कबजे में ले लिया अब अमेरिका से सवाल हो रहा है कि क्या अमेरिका रोक पाएगा इस तरीके के हम लोको जो इस वक्त हो रहा है खूद यमन के हुती विद्रोही वीडियो को रिलीज करके अपनी त दिखा कर येट करना चाह रहे हैं कि देखो दवाब बनाओ इजराइल के उपर वरना सीन बहुत खराब होगा अमेरिका से भी सवाल हो रहा है कि लाल सागर पर अब आगे कैसे बचाएंगे चीजों को और अमेरिका का क्या कहना है क्या सीज फायर होगा तो आपको बता दें जो हमास का मुखिया है स्क्रीन पर आर्टिकल देखिए हमास का मुखिया ये कह रहा है कि सीज फायर के लिए हम लोग बात कर रहे हैं और आसा है कि जल्द ही सीज फायर हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जो बाइडन कथी तोर पर ये कह रहे हैं कि अगर सीज फायर होता है तो ये सीज़ फायर एक तरीके से हमास को बल दे देगा और हमास को री ग्रूप करने का मौका दे देगा तो ऐसा लगता है जैसे कि बाइडेन यहां पर पक्ष में नहीं दिख रहे हैं सीज़ फायर के तो फिर सवाल उठता है कि क्या सीज़ फायर नहीं होगा तो आगे इस यु रेगुलर वीवर है उन्हें मैंने पहले भी बताया था कि साउथ अफरिका में जो इसराइल के राजदूत है एली इन्हों ने एक बयान दिया और ये बयान इतना जादा हरकंप मचा गया साउथ अफरिका के अंदर कि साउथ अफरिका की संसद में बैठक होने लगी और लेकिन अब क्या हुआ है इस्क्रीन पर आर्टिकल देखिए एली को इसराइल ने वापस बुला लिया है साउथ अफरिका ने पहले ही अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन तोड़ दिये हैं साउथ अफरिका ने अपने राजदूत को बुला लिया है मामला यहीं पर खतम नह देस कौन-कौन से है मन में आपके ख्याल आएगा तो आपको बता दे इन पाँच देसों में एक नाम सुनकर आप चौक जाएँगे लेकिन एक नाम जरूर चौकाएगा आपको इन पाँच देसों में नाम है बॉल्बिया कॉम रोस जिबूती और बंगलादेश, साउथ अफरीका बंगलादेश का नाम आपको चौका रहा है स्क्रीन पर आर्टिकल देखिए टाइम्स लाइव ने इस बात को एक नॉलेज भी कर दिया है कि हाँ जी हमें पाँच देश जिसमें साउथ अफरीका भी सामिल है इनवेश्टिगेसन इसराईल के उपर हो वार क्राइम को लेकर और इसको लेकर हमारे पास आवेदन आए है सिर्फ इतना ही नहीं साउथ अफरीका ने कहा है जो उनकी कमीटी है साउथ अफरीका कोई भी हतियार इसराईल को नहीं देगा अब आपके मन में ख्याल आएगा अफरीका को तो खुदी हतियारों की जरूरत होती है अफरीका कौन सा हतियार देने जा रहा है तो आपको बता दें किस तरीके से एक खबर आई कि धेर सारे गोला पाकिस्तान दे रहा है पाकिस्तान को तो खुद हतियारों की जरूरत है तो यहाँ पर भी South Africa के द्वारा यही कहा जा रहा है। अच्छा तो इतना सही बात है। बंगलादेश ने अंतराष्टिये कोर्ट में केस कर दिया। और अफरीका ने ये बाते कह दी। अफरीका से अपने राजदूत निकाल लिये इसराइल ने। इतना सही है। आपको बता दे कहा जा रहा है कि South Africa के द्वारा अब ये कहा जा रहा है कि नेतन यहु को आरेश्ट कर लेना चाहिए। ठीक है लेकिन ये बातें बातों तक नहीं रह गई है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। South Africa ने इमरजेंसी में एक ब्रिक्स की मीटिंग बुला ली है। और ये मीटिंग extraordinary मीटिंग मानी जा रही है। South Africa इस summit को host कर रहा है और host कर रहा है virtually यानि कि online होकर। और इस मीटिंग में कौन कौन आ रहे हैं। ब्लादेमिर पुतिन इस मीटिंग में सामिल होंगे और सी जिनपिंग इस मीटिंग में सामिल होंगे। और आपको बता दें इस मीटिंग में साओधी अरविया, अर्जेंटीना, इजिप्ट, इथोपिया, इरान, युवई ये सारे को बुलाया गया है। लेकिन जो बड़े बड़े नाम है रूस के राष्टपती और चीन के राष्टपती अफरीका के तो होंगे ही और भारत की तरफ से तो आपको बता दें पीएम मोधी इस मीटिंग में सामिल नहीं हो रहे हैं। यानि कि यहां पर साउथ अफरीका अब एक बहुत ही बड़ा गेम खेल रहा है और इस गेम में साथ देने के लिए चाइना और रूस आ गए हैं। एक बड़ा कदम उठा लिया है और इसराइल ने क्या कदम उठाया है तो भारत में जो हमला हुआ था चब्विस ग्यारा का हमला अभी चब्विस तारिक आने में वक्त है। लेकिन इससे पहले ही इसराइल ने लस्करे तव्वा को एक आतंकवादी संगठन घोसित कर दिया है। यानि कि इसराइल अपनी तरफ से पूरा सॉलिड सपोर्ट दिखा रहा है भारत को। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है। कमेंट कर जरू बताएं। जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़वर के साथ।